सबसे पहले तो मेरे प्यारे बच्चों, कॉमर्स वाले सभी बच्चों को हैप्पी न्यू ईयर। आपके लिए जो ईयर है 2023, ये मंगलमय हो, शुभकारी हो, लाभकारी हो और आपको नई नई ऊंचाइयों तक पहुंचाए। आप अचीव करो जो आपने 2022 में नहीं किया, वो 23 में अचीव करो। ऐसी मेरी आपको दुआएं हैं, मेरी आपके लिए ब्लेसिंग्स हैं। इस तरह अपना प्यार देते रहिए, जैसे आपने 2022 में इस चैनल को सपोर्ट किया है वैसे करते रहिएगा। आज की वीडियो काफ़ी सुपर से ऊपर होने वाली है और स्पेशल है, साल के पहले दिन ही आप सबके लिए बीकॉम स्टूडेंट्स के लिए स्पेशल वीडियो। जी हाँ दोस्तों, आज मैं वो सुपर टिप्स आपको देने वाला हूँ। इन्हें ब्रह्मास्त्र भी आप बोल सकते हैं, सुपर टिप्स भी आप बोल सकते हैं, मेगा टिप्स भी आप बोल सकते हैं और सीक्रेट भी बोल सकते हैं टू पास B.Com Exams. अगर आप इंटरेस्टेड हो B.Com Exams को पास करने के लिए, अगर आप भी BCom first year, second year, final year के किसी भी सेमेस्टर से हो और आप एग्ज़ाम्स की तैयारी करना चाहते हो या अभी कर रहे हो, एग्ज़ाम सर पर हैं या अभी टाइम भी है, मेरी वीडियो लास्ट तक देख लेना। आज की वीडियो में जो पॉइंट्स बता रहा हूँ, कॉपी पेन लेके बैठ जाओ और ये सारे पॉइंट नोट कर लो अपने पास, या फिर इनका स्क्रीनशॉट ले लो, समझ लो ध्यान से और ये सारी चीज़ें फॉलो करो। आपको अगर पास होना है, आप यहाँ से पास हो सकते हो। पास होने का ब्रह्मास्त्र मैं दे रहा हूँ। कुछ बच्चे जो कम पढ़ पाते हैं, कम पढ़ने के बाद भी उनके नंबर अच्छे आ जाते हैं, उसके रीज़न है ये सारे फॉर जो फॉर्मूले कह लो या टिप्स कह लो, तो वो उन्हें फॉलो करते हैं। जो आपने देखा होगा कि आपको लगता है जॉब भी कर रहा है, पढ़ भी रहा है, फिर भी फर्स्ट डिवीज़न आ रही है, कैसे मुमकिन है? यही है। मैं खुद जॉब करता था जब मैं नाइन्थ क्लास में था, तब से मैंने कंटिन्यू जॉब की है अब तक। वैसे मैंने काम तो छुट्टियों में सिक्स क्लास से भी किया है। तो मैं पढ़ाई के साथ साथ जॉब को मैनेज करता था, फिर भी मेरी फर्स्ट डिवीज़न आ जाती थी बिकॉज ऑफ दीज टिप्स जो मेरे टीचर ने मुझे दिए थे। आज मैं वो आपको देने वाला हूँ। एज ए टीचर मैं आपको हमेशा गाइड करता रहूँगा। ये चैनल बनाए सिर्फ कॉमर्स और सिर्फ कॉमर्स वाले बच्चों के लिए। अगर आप भी कॉमर्स से हैं तो आपका फ़र्ज बनता है इस चैनल को सब्सक्राइब करो और शेयर करो वीडियो को कम से कम पाँच स्टूडेंट के बीच में, ताकि उनका भला हो सके। Thank you very much. चलते हैं आगे और जानते हैं उन आठ दस टिप्स के बारे में जो आपको कॉपी पेन लेके नोट कर लेने चाहिए। अगर आपको टॉप भी करना है ना, फर्स्ट डिवीजन भी लानी है, तब भी आपके लिए बेस्ट है। आप पास भी होना चाहते हो तब भी आपके लिए बेस्ट है। Let's see दोस्तों, सबसे पहला जो टिप्स आता है, ये मैं इन्हें टिप मैंने भले ही नाम दे दिया, लेकिन मैं इन्हें टिप ना कहकर मैं कहूँगा ये वो ब्रह्मास्त्र है जो आप अप्लाई कर सकते हो आज से, अभी से। पहला टिप क्या है दोस्तों जो आपको नोट कर लेना चाहिए, that is take help office scholars. या जी हाँ, आप यहाँ पे हमारे राइटर कभी कभी गलती कर देते हैं, ठीक है ना। तो टेक हेल्प स्कॉलर्स यहाँ पे आएगा कहीं ना कहीं। अब ये स्कॉलर्स क्या है चीज़ें मैं आपको बताना चाहूँगा। आप इसे सिंपल वे में समझ लीजिए, टॉपर। आपकी क्लास में जो भी टॉपर स्टूडेंट है, जो भी आपको लगता है कि हाँ सर ये टॉपर है, मैं उसकी हेल्प ले सकता हूँ, डेफिनेट तौर पर लीजिए। आपको लगता है कि आपका कोई फ्रेंड है, कोई आपका सीनियर है जो आपके सब्जेक्ट में या बीकॉम में अच्छा है, उसकी हेल्प लेने में कोई दो राय नहीं है। हमें उसका क्या टिप मिल जाए, वो क्या चीज़ फॉलो करता है, अगर वो हमें बता देगा तो उससे हम अपने बहुत ज़्यादा हेल्प ले लेंगे। कभी कभार जो टॉपर स्टूडेंट्स होते हैं वो अपने नोट्स खुद बनाते हैं। और जब वो अपने नोट्स खुद बनाते हैं तो उनसे वो बहुत सारे मोटिवेशंस आपको देंगे, बहुत सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आपको निकाल कर देंगे। और कभी-कभी अगर वो अपनी फोटोकॉपी दे देंगे तो उससे तो बढ़िया ही बात कोई नहीं। तो इसलिए आपको अपनी क्लास के, अपने सब्जेक्ट के टॉपर के साथ, स्कॉलर के साथ दोस्ती रखनी चाहिए, उसके साथ उसकी हेल्प लेनी चाहिए। Get previous year question paper, ये मैं हमेशा कहता हूँ, कम से कम तीन से पाँच साल के क्वेश्चन पेपर अगर आपको मिल जाएं तो आपको करना क्या है, उन प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर कहाँ मिलेंगे, और यूनिवर्सिटी की वेबसाइट पर, कॉलेज की वेबसाइट पर, व्हाट्सएप ग्रुप पर, पुराने स्टूडेंट से, स्कूल कॉलेज के पास कोई स्टेशनरी की शॉप है, बुक स्टॉल है, वहाँ से मिल सकते हैं, ठीक है। और जो क्वेश्चन बैंक होता है उसके पीछे लास्ट में भी होते हैं, वो आप ले सकते हैं पुराने क्वेश्चन बैंक खरीद कर। अगर वो मिल जाए, उनका एनालिसिस करना है कौन से क्वेश्चंस कॉमन है जो पिछले तीन चार साल से कंटिन्यू आ रहे हैं या फिर एक साल छोड़ के एक साल आ रहे हैं, उनको पहले रिवाइज करो। वो क्वेश्चन आपको कैप्चर करने हैं और उन्हीं क्वेश्चन से ही आपका काम हो बन पाएगा, उन क्वेश्चन से आपके अच्छे नंबर आ पाएंगे। समझ में आ गई बात? तो previous year question paper must रखें अपने पास। गो फॉर थियोरेटिकल वंस, जी हाँ, थियोरेटिकल को ज़्यादा अहमियत दें, क्योंकि मुझे पता है मेरी वीडियो ज़्यादातर वो बच्चे इस समय देख रहे होंगे जिन्होंने या तो अब तक पढ़ाई शुरू नहीं की है या की है तो कुछ खास नहीं पढ़ पाए, अब वो चाहते हैं कि हमें अच्छे नंबर लाने हैं। तो उन्हें मैं कहूँगा कि अब इतना टाइम नहीं बचा है कि आप फर्दर न्यूमेरिकल की तरफ भागो, आप कोचिंग ज्वाइन करो। क्या होगा, you have to don't you have to concentrate the theoretical work only. अब बच्चे क्या करते हैं, कोचिंग ले ली, चलो वहाँ से चल जाएगा सर, कुछ दस बात क्वेश्चन बता देंगे, न्यूमेरिकल वो कर लेंगे। कुछ नहीं है, केवल मिथ है। मैं आपको कहूँगा आज से ही अपनी थ्योरी पर पकड़ करें, क्वेश्चन बैंक से पढ़े, नोट से पढ़े, कहीं से पढ़े, बस थ्योरी पर फोकस आपको करना रहेगा। फोकस ऑन डायग्राम्स, ये सबसे इंपॉर्टेंट है। एक एग्जामिनर, मान लो मैं एक आपके कॉलेज का एक एग्जामिनर हूँ जो आपकी कॉपी चेक कर रहा हूँ। कॉपी में पहला पहला इंप्रेशन होता है फर्स्ट इंप्रेशन, वो कैसे बनता है, डायग्राम से। कोई भी लॉन्ग क्वेश्चन है उसका पहला पेज डायग्राम होना चाहिए। अगर आपको नहीं पता डायग्राम क्या किस तरह से कर सकते हैं, तो जैसे मान लीजिए मैंने ये ट्री बना दिया, ठीक है, और मैंने ये ट्री बना दिया और इसके अंदर मैंने गोले बना बना के जो मेरे पॉइंट्स थे मेरिट डिमेरिट्स के, कैरेक्टरिस्टिक्स के, लाभ दोष गुण विशेषताएं, ये मैंने इसमें लिख दी। और अगले पेज से एक एक हेडिंग को मैंने बायफर्केट किया, यानी कि डिटेलाइज किया, तो वो ज़्यादा अच्छा लगता है, फर्स्ट इंप्रेशन बनता है। तो डायग्राम पर भी फोकस करो, डायग्राम इंपॉर्टेंट्स है।
Go for the easiest unit. अब होता क्या है, एक तो हमारे पास टाइम कम है, एक हमने कभी कोचिंग नहीं ली, हम चाहते हैं पास हो जाएं, अच्छे नंबर आ जाएं, तो हमें एक चीज़ पर ध्यान देना है, ईजी से शुरुआत करनी है और ईजी को ही पकड़ के रखना है। कभी-कभी हम हार्ड की तरफ चले जाते हैं और उससे होता क्या है, या तो पढ़ाई में मन नहीं लगता, मन करता है किताब बंद करें और बैठ जाएं, या फिर हम उसे समझ नहीं पाते, चैप्टर को ही छोड़ देते हैं। ईजी क्या होता है, शॉर्ट क्वेश्चंस ईजी होते हैं, वेरी शॉर्ट क्वेश्चन ईजी होते हैं, ठीक है, उनसे शुरुआत करो। शॉर्ट्स, वेरी शॉर्ट, चैप्टर का इंट्रोडक्शन, चैप्टर की थोड़ी सी थ्योरी पढ़ लो, है ना, ये सब इजी होते हैं। इनसे शुरुआत करें तो आपको लगेगा कि हाँ ये सही है, और इतना भी मिल जाए ना काफ़ी है। मैं हमेशा एक बात कहता हूँ, कॉमर्स वाले बच्चे हो, थ्योरी का पेपर देने जा रहे हो, अगर आपको चैप्टर का नाम भी पता है ना, उसके बारे में कोई भी क्वेश्चन आ जाए उसके बारे में लिखने की क्षमता होनी चाहिए। मैं भी ऐसे ही करता, जब मेरे पास टाइम नहीं होता था, मैं जॉब करता था, रात को 9 बजे आता था नौकरी से, अगले दिन मेरा पेपर होता था, तो मैं बस रात को एक बार रीडिंग मार लेता था क्वेश्चन बैंक की, कि भाई कोई मेरा अगर पार्ट रह गया है तो उसके चैप्टर का नाम क्या है और उसका एक पैरा पढ़ के कि उसका मीनिंग क्या है। अब इसके ऊपर कोई भी क्वेश्चन आया मैं तो बना के लिख ही आता था। तो ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है, और आगे जो पॉइंट्स हैं वो इससे रिलेटेड ही है, तो आगे पॉइंट ज़रूर से देखते रहना, ठीक है। तो ईजीएस्ट यूनिट्स की तरफ जाना चाहिए। Next, internal exam chapters are the must. अब आप अगर एक रेगुलर स्टूडेंट हो तो आपके कॉलेज में इंटरनल एग्जाम्स भी होते होंगे। अगर आपका प्राइवेट कॉलेज है तो इंटरनल्स आप सभी को पता है, चाहे उन्हें टेस्ट कह लो, फॉर्मेटिव टेस्ट कह लो, कुछ भी असेसमेंट कह लो, एफ ए कह लो, कुछ भी कह लो, तो वो जो होते हैं उनमें जो टीचर्स ने क्वेश्चंस दिए हैं वो मोस्ट इंपॉर्टेंट होते हैं, उनको ज़रूर कर लेना। अगर आपने कभी अटैम्प्ट नहीं किया तो किसी फ्रेंड वगैरह से ले लो, लेकिन वो क्वेश्चंस जो आपको लगता है कि इंटरनल एग्जाम्स में आए हैं वो आप ज़रूर से कैप्चर कर लो। It will help you to get pass in your final examinations, so don't worry. No रट्टा, ओनली कॉन्सेप्ट वर्क। रट्टाफिकेशन नहीं करना है। लोग क्या करते हैं, चलो टाइम कम है, इस क्वेश्चन को रट्टा कर लेता हूँ। हम जिस क्वेश्चन को रटने की कोशिश करते हैं ना, जितनी तेज़ी से हम उसे रटते हैं उतनी तेज़ी से वो हमारे माइंड से चला जाता है, ठीक है ना। लेकिन अगर हम उसे समझने की कोशिश करेंगे तो हमारे माइंड में बैठ जाएगा। आगे बात समझ में? तो कोशिश करें कि आप किसी भी चीज़ को समझे, रट्टाफिकेशन बिल्कुल नहीं करना। अगर कोई चीज़ समझ में नहीं आती तो उस क्वेश्चन का स्टार्टिंग का पार्ट पढ़ लो, इतना भी काफ़ी है, ठीक है। कुछ लोग क्या करते हैं, मैंने देखा किसी क्वेश्चन में टेन हेडिंग्स है तो उन हेडिंग का रट्टा मार लेते हैं, अंदर को छोड़ देते हैं। मैं कहता हूँ हेडिंग को छोड़ो, अंदर को पढ़ लो, हेडिंग्स अपने आप बन जाएगा अगर बनाने वाले हो तो, ठीक है। Use Google as a teacher. अब गूगल को एज ए टीचर क्यों यूज़ करने के लिए कह रहा हूँ मैं? बहुत सारे टॉपिक्स ऐसे होंगे आपके, जैसे आपने एक क्वेश्चन बैंक लिया और उसमें से आप एक क्वेश्चन याद करने की कोशिश कर रहे हो, लेकिन आप नहीं कर पा रहे हो याद। क्यों नहीं कर पा रहे हो? जी हाँ, आप इसलिए नहीं कर पा रहे हो क्योंकि आपको पता है कि वो समझ में नहीं आ रहा मुझे। तो उस टॉपिक को गूगल पर डालो, और इन हिंदी या कुछ भी, तो आपको उसकी डिटेल आ जाएगी, तो उससे हमें हेल्प मिलेगी। कभी कभार कोई शब्द ऐसा आ जाता है जो हमें समझ में नहीं आता, तो उसके लिए आप गूगल ट्रांसलेटर की हेल्प ले सकते हो, वहाँ से आपको बहुत हेल्प मिलेगी, बहुत डिटेल मिलेंगी। मेक द फर्स्ट इंप्रेशन। अब आगे एग्जाम की बात, जब आप एग्जाम देने के लिए जा रहे हो, when you are in examination hall, तो आपको फर्स्ट इंप्रेशन अच्छे से देना है। जो आपकी कॉपी है एग्जाम की, उसमें जो आप स्टार्टिंग के एक दो तीन चार पाँच पेज है, उनमें कटिंग ना हो एक बात तो, दूसरा डायग्राम अच्छे से यूज़ हो, कलरफुल होना चाहिए, मल्टी पेन का यूज़ करें, हेडिंग्स अच्छे से हो, है ना, प्रॉपर राइटिंग आपकी साफ़ हो, ये सब चीज़ें होंगी तो क्या होता है, जैसे मैं एक एग्जामिनर हूँ, मैं बारह तेरह साल कॉपी चेक कर चुका हूँ, मुझे इसका एक्सपीरियंस है। हम पहली कॉपी पहले पन्ने से ही पता लगा लेते हैं कि ये स्टूडेंट कैसा है पढ़ाई में, लेकिन बहुत बार ऐसा होता है कि बीच में जाके पता लगता है ये तो ठप है, स्टार्टिंग में अच्छा कर रखा है, तो ऐसा हो जाता है। लेकिन आप टेंशन मत लो, आपको बस क्या करना है, स्टार्टिंग के एक दो तीन चार पेज जितना अच्छा हो सके करें बढ़िया तरीके, जिससे कि सामने वाला टीचर जो है वो आपसे खुश हो जाए। ठीक है दोस्तों, तो ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है, मेक द फर्स्ट इंप्रेशन. जितना हो सके फर्स्ट इंप्रेशन अपना ज़रूर बनाइए। ठीक है, अब जब फर्स्ट इंप्रेशन आप बना लेंगे तो टीचर को भी लगेगा कि हाँ यार ये बच्चा सही है, तो वो पोलाइट हो जाएगा आपसे कॉपी चेक करते वक्त, और हो सकता है आपको एक्स्ट्रा मार्क्स भी दे दे। अटेम्प्ट ऑल द क्वेश्चंस. अब ये इंपॉर्टेंट चीज़ है, एग्जाम में अगर कोई क्वेश्चन नहीं भी आता उसे छोड़ के मत आओ, खासकर थ्योरी के क्वेश्चन, न्यूमेरिकल का भी। बहुत बार ऐसा होता है हमें कोई न्यूमेरिकल आधा आता है, फॉर्मूला लगाना आता है, सोल्व करना नहीं आता। तो आपको पता होगा अकाउंट्स में फॉर्मूला लगाने के मार्क्स मिलते हैं, लाइनें खींचने के, टेबल बनाने के मार्क्स मिलते हैं। तो टेंशन मत लो, अगर आपको थ्योरी भी नहीं आती लेकिन आपको उसका अक्षर पहला शब्द पता है, उसे डिस्क्राइब करिए आओ। मेरा एक स्टूडेंट था, मैंने उसको कई बार रोका लेकिन फिर भी वो पास हो गया। वो क्या करता था, जैसे किसी टॉपिक की मेरिट डिमेरिट्स पूछी, विशेषताएं पूछी और उसे नहीं पता, वो उसका इंट्रोडक्शन लिख आता था बस। और वो एक काम और करता था, हर क्वेश्चन को बड़ा करने के लिए उसका इंट्रोडक्शन जरूर लिखता था शुरू में, और भाई वो पास होता रहा हमेशा। आज उसने बीकॉम भी कर लिया, एमकॉम कर रहा है। तो यही मैं कह रहा हूँ कि आप अटैम्प्ट ऑल द क्वेश्चन, सब क्वेश्चन अटैम्प्ट करने हैं प्रॉपर तरीके से। अगर ये टेन टिप्स आप फॉलो कर रहे हो तो आप चाहे टॉप बनना चाहते हो, चाहे पास होना चाहते हो, चाहे डिवीजन लाना चाहते हो, ईजिली कर सकते हो। वीडियो को लाइक शेयर दबा के करना, शेयर करना। एंड अगेन फिर से happy new year to all of you.